डॉक्टर विस्वरूप राई चौधरी दी पुस्तक हस्पताल चो जियों देके में मुढ़िये था अगलांग गैर जुरूरी इलाज दे जांच हर एक दवाई मरीज दी स्थेती नूं होर गंबीर बनों दी है रॉबर्ट हैंडरसन अनुसार जरा सोचो जाँ होते कार रास्ते चल्दी चल्दी खराब हो जाए तिर कुझ समैं बाद अपने आप ठीक भी हो जाए जर कदे तो अड़ी कार दा टायर पंचर हो जाए ते कार खोदी अपना पंचर ठीक कर लोय इना मशीन ना नाल जाँ होना एक सुपना ही होसक्त पर इंसान रुपी मिशीन नाल जया ही हुन दै जदो तोड़े सरीर दे किसे भी अंगोते सट लग दी है जा अंग दा कोई हिस्सा कटेया जान दै तो तो खून वेना शुरू हो जान दै फिर खून जमा होके जखमनों भी पहर दन दै तो कुजी दिना च तुसी पूरी तरह हो जान दे हो उसे तो रहां तोड़े सरीर जेकर कोई बिमारी दा वाइरस परवेश कर दै तो रोक प्रदीरों तक समरथा तोड़े सरीर दा ताप मानवदा दन दी है जेस नालो हानीकारक वाइरस अपनी सरगर्मी गवा दन दै ते कुछ समय बाद तोड़े बुखारू त मशीन ते मनुखी सरीर वेच एही एक वड़ां तरे साड़ा सरीर किसे कारखाने ज बणिया उत्पाद नहीं है कारखाने वेचो निकले उत्पाद ताम पूरी तरह नल तै किते गई पैमाने दे अनुसार हो सकते हैं पर मनुख दे नालजया नहीं हुंदा इस संसार दा हरे थीक व्यक्ति अपने आपच खास है उत्पाद नू बजार विच उतारन तो पहला उधी गुण वत्ता पाव क्वालिटी दी जांच कीती जान दिया ताकि उत्पाद विच पोल जां खराबी दी संभावना ते पहला ही रोक ला देती जाए जे किसे उत्पाद विच कोई क तो अड़ा स्रीर अपने आप दुबारावना नू बणालन दे जम्रम मत करालन दे जदो तुसी हस्ताल जान दे होता तो अड़ी स्रीर दी जांच कुछ इस्तरां केती जान दिया जमें तुसी इंसान नहीं क मशीन हो एस गल नू समझन लई जरायना उदारना होते गोहर कर पहला उन्नी सोक्कान में विच इन्वेस्टिगेटिव रेडियोलोजी नामक जनल विच परकाशतीक रिपोर्ट दे अनुसार इक परियोग विच कुछ जय लोकानू कठे कीता गया जन विच गाल स्टोन नाल जुडे कोई विले चन नहीं सन। फिर उना सार्यांद वैसे गौल ब्लेडर रोग दी संभावना दा पताल गौनली अल्क्रासाउंड नाल स्कैन कीता गया पाया गया दस प्रतिशत लोकां विच गौल स्टोन मजूद सी दूसरा न्यू इंगलेंड जनल ओफ मैडिसन उनी सो चरान्वे दी रिपोर्ट दे अनुसार अजय लोकानू कीते जानतों बादे पता लगया पंजाब प्रतिशत विवद लोकांच बलिजंग लंबर डिस्क दी समस्या है तीसरा न्यू इंगलेंड जनल ओफ मैडिसन दो हजार अठ दे अनुसार अरिक परियोग ज कोज़ाई लोकानू कठे किता गया जनानू नाता गुड़ियां द दर्द सी नाई गोड़ियां दे दर्द नल जुड़ियां कोई इतिहास एदे बावजूद MRI राइंग गोड़ियां दे स्कैनिंग किती गई लगपक चाड़ी प्रतिशत लोकांदे गोड़ियां वेच मैनिस्कस डैमेज पाया गया निचोड़े है साड़े स्रीर हर वेले क अपना इलाज करन दा तंतर उते विश्वास ना कारके कबरा के अपने आपनों डॉक्टरां जां सर्जना दी हवाली कर दिन्यां इस तो बाद MRI जां अल्टर साउंड दिया रिपोर्टांच जो काटां दिखाई दियां हन् डॉक्टरोंनू ठीक करन च जोट जान दियां य टाइम मैगजीन दीक रिपोर्ट दे मुताबक मौत तो बाद सरीर दे अटोपसी टेस्ट नाल पता लगया कि लगपग 98 प्रतिशत लोकां दे सरीर वेच कैंसर वाले सेल गैर सरगरम रूप्च हमेशा विदमान ड्रेद दे हन् तो अनोना दे सरेच होन जा ना होन नाल कारना करके ये गैर सरगरम कैंसर वाले सेल सरगरम हो जान दी हन् वो कारण हेट लिखे हन् पहला लगातार कुछ भी नहाता का जैन्या द्वाइयां दा सेवन करना जोके अक्सर डाइप्टीज, कुलेस्ट्रोल जा हाई बलड प्रिश्र दे म्रीज कर दी हन् जा गर्ब नि मेमोग्रेफी, अल्टरा साउंड आद कैंसर नू सदा दिन दे हन् फिनलेंड दे पथलजिस्ट दियां रिपोर्टां दे रिकॉड अनुसार गले दी अटोप्सी च पाया गया कि लगपक हरेक इंसान दे थायरड विच कैंसर सेल बहुत काट मातरा चुन दे हन् इस लई ग पना चाहिद है कि इस रीच किसे कैंसर वाले सेल दे होन दी संभाव ना था नहीं गाई टु क्लिनिकल प्रिवन्टिव सर्विसेज उनी सो चैन्वे ज इस उजा दिता गया कि हरेक साल थायरड कैंसर दी स्क्रीनिंग ज़रूरी है अगले पन्ने उते दिते गए ग्राफ च तुसी अनुमान लगा सकोगी उनी सो चैन्वे तो बाद थायरड कैंसर दे मामलियांच अचानक वद्धा पाया गया खास गली है कि अक्सर जाए मामलियांच डॉक्टर थायरड ग्लैंड्स नो अप्रेशन दे टांग नाल कट देन दी कोशिश कर दे हन जिदी उककाई ज़रूरत नहीं हो दे थायरड ग्लैंड्स एक जया जरूरी ग्लैंड है जी दे कट दे नाल पूरे स्रीर दी बायो का मिस्टरी एकदम विगड़ जन दी है ते मरीज एक जियों दी लाश वांग हो जन दै तुसी ग्राफ ते गौर करोगे ते जानोंगे सन 2005 तक थायरड कैंसर दे मामले महज जान्च दी वजा नाल जा जान्च तो बाद कई गुणा बाद गए ज़तके थायरड कैंसर नल होन वाली असल्च मौत दे अंकड़े 1975 विच जिनने सन 2005 विच वी होन नहीं है मतलब बिलकुल साफ है हस्पतालां दी एक ही कोशिश रंदी है कि वो जरूरी तो और दी किसे बहाने तो अनू रोगी बना दे इदे नाली कजेया इलाज परदान करन जी दी तो अनू कदे जरूरत ही नई सी होन मैमोग्राफी पाप ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग होते जरा जुग गौर करो हस्पतालां वल्लों ये परचार कीता जान दा के 40 साल दी मुर्तोबाद हरे एक ओरत नू ब्रेस्ट कैंसर होन जा होन वले लचना दा पता लगाउन ली स्क्रीनिंग करवानी चाही दी है इसे मैमोग्राफी दा सच जानन दी कोशिश करते हैं नेशनल सेंटर फॉर हेल्थ स्टेटिस्टिक्स यूएस लगातार यूएस सरकार दी सेथ विपागदांगे दे अनुसार जे 2000 और तां लगातार 10 साल तक मैमोग्राफी करवानी यहान तां 2000 विचों के वल इक ओरत नू ही इस स्क्रीनिंग दा लाब होएगा मतलब साफ है स्क्रीनिंग दी वजा नाल 2000 विचों के से एक और दस स्टन कैंसर दी मुडली स्टेज उते फड़या जा सकता है जिस नलो दे स्टन कैंसर दे ठीक होन दी से विपावना बच जन दी है एस गालुते गौर करो के लगातार मेमोग्रेफी नाल किन्ने प्रतीशत और तानू नुकसान होएगा 1992 तो उस्तानवे तक नार्वे सिरकारवलों करवाईया गियां दो खोजा नाले परमानत होया के मेमोग्रेफी नियां तरंगा स्रीर्च कैंसर पैदा कर दियां हन लगातार छे सालां तक जेकर किसी ओरत ने मेमोग्रेफी टेस्ट करवाई तो उदे ब्रेस्ट कैंसर नाल पीड़त होन दी संभावना लगपग बाई प्रतीशत वज़न दी है ठीक है से तरह बार बार एक स्रेज एमाराई नाल किती जानवली जांच पड़ताल नुकसान दाई को उसक दी है जरैना उदार नान वार नल देखो केस एक एक वारत मिर्गी दे दोरे प्यान कारन ब्रेन स्कैन दे लई पहुंची स्कैन दे दोरान वो दे साइनस चीक गंड मिली हालांके गंड दा मिर्गी दे दोरे नल कोई लेना देना नहीं है दूसरा केस एक व्यक्ती रीड दी हड़ी ते साट बज़न करके एक स्रे करवान गया ते रेडियोलोजिस्ट ने फेफड़े आंची एक दाग खोज लिया हालांके एस फेफड़े दे दाग दा रीड दी हड़ी दी साट नाल कोई लेना देना नहीं है केस तिन इक औरत अपनी साल आंड दी तकलीफ दे कारन CT स्कैन करवान ले गई ते अन्जाने ची ओदे लिवर विच एक गंड मिली जाद के इस लिवर दी गंड दा साधी दिक्कत नाल कोई सबंद नहीं है इस तरह जदो स्रीर दे अंदर स्कैन कीता जान दा है ते रेडियोलेजिस्ट दाते आन किसी ना किसी असंभावित वदे वल चला जान दा है डॉक्टर इस तरह दी खोजनों इंसिडेंटल से नानाल बिलों दे हन अजे या वद्दात वड़े स्री चकसर आंदा ते जान दा रहन दे तो डॉक्टर इनू घर जरूरी ही कैंसर वले से लांच वदे दना दे दन दे हन फिर एक चंगे पले तंदरुस्त व्यक्ती ते कैंसर दे सारे इलाज थोप दे जान दे हन जिना दियोस नू कदी जरूरत ही नहीं सी आर्काइवस आफ इंटर्नल मैडिसन उनिस्वचर आवे दी रिपोर्ट दे अनुसार जे कर तंदरुस्त सौ आदमियां दे फेफड़ेंदा CT स्कैन किता जाए ता लगपग पैंती प्रतिशत लोग कांदे फेफड़ेंद जेंगयां गंडा दिसन गयां जो के कैंसर दियां गंडा परतीत होन गयां पर 9.9 प्रतिशत मामलेंद उते कैंसर दी बिमारी नल कोई सबंद नहीं होएगा ठीक ऐसे तरह, 100 तंद्रुस्त लोगकांदे गुर्दयां दे सकैन वेट 3 प्रतिशत लोगकांदे गुर्दयांच गंडा दिखाई दितियां जो पहली नजर कैंसर वालियां परतीत होन जादके सै अर्थावेट उनांदे कैंसर वालियां होन दे संबावनद लगपग 0.05 प्रतिशत ही सी इसे दरां जे लिवर दे सिटी सकेंट केवल 15 प्रतिशत लोकांच इंसिडेंटल्स मिलनगे जीनू पहली नजर ची डॉक्टर कैंसर दास देनगे पर मनुख दे पूरे जीवन चो इंसिडेंटल्स लिवर च बिना किसे तब दीली दे जन स्रीर नो किसे तरह दा नुकसान पहुचाए बिना बस उन्ज ही पहे रहेंगे पावे जे कर तुसी आधुनिक मशीन नानाल स्रीर दे अंदर देखोगे ता निश्चित रूप्च जरूर अजया कुछ ना कुछ मिली जाएगा जो मेडिकल दी दुनिया जो तो अडेली जान लेवा करार दे दिता जाएगा पर सच ताय हूँ है कि स्रीर विच जहरीलियां किरना दे राई गैर जरूरी चाती मारी करना जा स्रीर दे अंदर नाल छेड चाड करना तो अडेली कातक सिद हो सकदा है एक कोड़ा सच है कि जन्ने लोग दवाई दे ना मिलन करके मर दे हन उस तो किते वद लोग दवाई खा के मर दे हन स्वामी राम देव अनुसार अगला लेख है साइड एफेक्ट दा कोड़ा सच अधुनिक दिवाईयां दे लई अज कल एक शबदी वरतों आम तौरते कीते जन्न दे है वैस साइड एफेक्ट जहां दुर पर बाव अकसर देखिया गया है के रोगां तो बचा दे लई लियां गयां दवाईयां दे दुर पर बाव उस रोग तो किते ज्यादा कातक ते गंबीर हुन दे है उदारन वज़ओं जे तुसी क्लिस्ट्रोल को टाउन वळदेवाईयां लगा तार तेन तो चार साल तक लेंदेओ तो अनू ढाईप्टीज हो जानी है अकसर ढाईप्टीज दियां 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 लगातार तेन तो चार साल तक लेंड नाल कैंसर दियां सुंबावनावां कई गुणा वज्जान दिया हन। अनुसरा ब्रिटिश मेडिकल जर्नल अक्तूबर उनिसो निदे अनुसार किया जा रहे हैं कि प्रोजेक, प्रैक्जिल, जोलोफट, ट्रैजोडोन आद दुवाईयां दे कारण ज्यादा खून वेंदा है जो कि स्रीर देले कातक से दो सकता है। इनविच, गेस्ट्रोइन्टेस्टाइनल, जैन्टी यूरेनरी जा इंटारियनल खूनदा वहावी शामल है। दर्द निवारक ते सोजाद नू कटां दे लई। दितियां गईयां एस्प्रेन वरगियां दवाईयां वी इस खत्रे नू काफी हाथ तक वदा देन दिया है। तीसरा, अमेरिकन जैनल ओफ एपिडेमोलजी मई दोहजार पांच दहा के आदिया ध्यन तो बाद एतात सामने आया है के ट्रासाइकलिक, एंटी डिप्रिसेंट, इमी प्रोमाइन, एमी ट्रिपलेनाद, ब्रेस्ट कैंसर दा खत्रा वदा दिन दिया। चोथा, जनल ओफ क्लेनिकल साइको फार्माकालजी जून दोहजार बजार विच हतो हत विकन वाली दवाई, क्लोज पाइन नालवी अच्चानक होण वाली मौद देने का मामले सामने आया है। पंजबा, प्राइमरी साइकाइट्री स्तंबर दोहजार लगपग, पांच दहा क्या दी वरतों तो बाद, मेलारिल दवाई नूं काडियेक अरद्मिया देनाल जोड़ेया जा रहे है। इस मस्या ती साल पहला ही पाई गई सी, लेकन हाल वेट सुबा बनाल दुबारा एदा पता लगया है। विच सेरी वे स्टार्टेन दी स्क्रीनिंग शुरू किती गई। बजार चो दे मुकाबले मिल रहे हैं दवाईया दी तुलना चे दी थोड़ी खुराक लैंड दी सला दिती गई। पार रौन वले दिना चो दा कोई परभाव नहीं देसिया ता दवाई दी मातरावदा द दिती गई। इदा तुरंत पर बाप पे आते फिर रैप्डो मायलसिस ता किस्सा सामने आया जिस्ट पता लगया कि इस दवाई दी वर्तों करन वाले अनेका लोग सरीरक असधारन तावां ते रूगानाल ग्रस्थ हो रहे हैं। निर्माता कंपनिया ने नाम ते लेबल आ चो हटा दिता गया सत्वान दा लेसेंट एक जनवरी दोहजार पंच वायकस दवाई वायकस नाधियां दर्द निवारक दवाईयां दे एक वर्ग नान स्टीराइडल एंटी इंफ्लामेंटरी ड्रग मनिया गया सी पर राश्ट्री पदर ते निकले सिटे तो बात पता ल चो हटा दिता गया इस दर्द निवारक दवाईय ने क्रोडा रुपैदा मुनाफा कमाया ते लखा मरीकियां ने बेच जके दा सेवन कीता पर कई सालां बाद जद्वेजे दुर पर बाव सामने आये ते इनु वेचन थी पबंदी लगाई गया अठवा एनल्स आफ थोरे सिक्र सर्जरी 2005-40 सालां तक एप्रो टिनन दी वर्तों तो बाद होए एक रिव्यूज बता लगया कि ए दवाईक बहुत छेती परवावदि खौन वाली एलर्जी इन्फाइललेक्टिक पैदा कर दी है जो जान लेवा भी हो सकती है पेट विच तेज दर्ध होना सालांच साधारन वाजा होना बिचैनी आदे दी होर लच्छना विच्चू हन एप्रो टिनन दी वर्तों पूरी दुनियांच तेजी नाल फैली थे एदे कई नमे रूप सामने आये थे आंतनू इसो ते 2007 पबंदी लगा देती गई नमा दा लेसेंट आंकोलोजी अगस्त दोहजार नौ प्रोग्रेसिव मल्टिफोकल लिकोएंसे फैलोपैथीक प्यानक ते जान लेवा सेंट्रल नवर सेस्टम डिसॉडर है रिसर्च ओन एडवर्स ड्रग्ज इवेंटस अन रिपोर्टस वलों केती गई को खोच पता लगया के जिना रोगियां दा इलाज रिट गजी मैब, नतालिज मैब ते इन्फलिज मैब वरगियां दोहजा नाल कीता जा रहे हैं से उनाच ए विकार विशेश रूपच पाया गया दोहजाँ दे बजार च लेओन तो साड़े पांच सालां बाद उना ते पबंदी लगा देते गी दसवाँ, BMJ आर्काइवस साफ डिजीज इन चाइल्ड हुड FDA ने उन्नीस अस्तानवेच मुटापे होते काबू पाउण ते वजन नियमत करन लेगी सिबरू ट्रामेन नो मंजूरी देती जन्वरी 2010 विच यॉर्पियन मैडिसन अजंसी ने दी मंजूरी दे रोक लगा देती ये दा लाइसेंस भी राद कर देता गया क्योंके जी वर्तो नाल कार्डियो असिकलर रोगां दे कई मामले सामने आए इस दवाई उत्ते 12.9 सालां तो बाद पबंदी लगा देती गई होन इना सारियां उदारना नाले साफ है कि तुसी एक बेमारी तो छटकारा मौनली हस्ताल जान देओ तो फे दे रूपची एक बेमारी होर लेके मुर देओ उदारन दे तौरते जरा सोचोई कि कैंसर दा मरीज हस्ताल जान दे उन्वी इलाज दे नाते केमो थेरपी दा जलम सैना पेंदे केमो थेरपी दा बुन्यादी तंतर ही है क्यों स्रीर दे लई जरूरी सिफैद खून से लानू लगपाग समाप्त करदें दे जो स्रीर दे रोग प्रतिरोदक तंतर ली अधार दा काम करदें इस तरह रोगी केमो थेरपी दे दूर पर बावानाल ग्रस्त हों के मुड़दै रोग प्रतिरोदक समर्था दी काठना लैका मुशकला दे दूर पर सामना करना पएंदै तसी येन न सारे लच्चना दी तुल ना एड्स ग्रस्त रोगियां दे लच्छनानाल भी कर सकते हो, क्योंके उना दे स्रीर विच भी उही लच्छन पाई जन्दी हल, जिनान वसी, कीमोथेरपी, करवाण तो बाद पौने हैं, हेड लेके तुल नात्मक लच्छना वलते हैं दो, कीमोथेरपी ते दूसरा है, एड्स पहला, कीमोथेरपी, जहरी ले रसाइनानाल कीती जन्दी है, एड्स, human immunovirus वल्लू हमला, कीमोथेरपी, स्रीर विच खोन, मास पेशियां, मास पेशियां, चमडी ते हड़ी रही रसाइन पाई जन्दी हल, एड्स, लाग वाले खोन, सुई, खोन चड़ान जा, असरक्यत स सुमबो करन्च वाईरिस वैल दै, तीसरा, कीमोथेरपी, लाग तो पहला लच्छन, कीमो तो दो देन हफ्दयां बाद, रोग प्रतिरोधक सम्रथा दी हेटले पदर तक पहुंच दे हन, टे एड्स, लाग दे पहले लच्छन दे तिन हफ्दयां बाद, रोग भुखार ठंड जोडांदा दर्द जी कच्चा होना उल्टी होना आद ते थकेवां ते अदर एड्स वेच फ्ल्यू भुखार सिर्दर थकेवां ते स्रीच गंडादा बदना पज्वां जहरीले लाल ते स्वैद खोनकन ते उना दे अंगां टी सेल्स ते प्लेटलेट्स न नश्ट कर दें दे जिस नाल रोग प्रतिरोधक सम्रता पर बावत हुन दी है चेवां रोगी निमोनिया थे हपेटाइटिस वर्गे हमलयाली बहुत संबे धन्सी लोजांदा पे एदर, एड्स नाल, एट यूमर, काप पुसी, सारकोमा, नौन हजकिन, लिंफोमा, सर्वाइकल कैंसर, लिवर कैंसर, फेफड़यां दी कैंसर आदी संभावना वदाद है केमो थेरपी दे कारण दिमाग दाकार छोटा जबड़ा हो सकत है एच एवी लौग नालवी दिमाग दाकार छोटा जबड़ा हो सकत है नियरोपैथी जब ब्रेन डिसॉडर होन दी संभावना केमो थेरपी कारण वज्जन दी है परम पुलना विहार वे चौन वड़ी तब्दीली हथांज अलतांच संभेदन शीलता दी काठ होना आद नियरोलोजिकल डिसॉडर होना दस्वाम केमो थेरपी कुझ मिन्या तो दस साल तक दा जीवन काल होन दै कीमो नल पावे कैंसर उस समय तक दब जान दै पर इदे बार बार होन दी संभावना वज्जन दी है इनू केमो थेरपी नल ठीक करन दी कुशिश किती जान दी है ते अधर एड्ज आ इलाज नहीं होन दा वाइरस नू स्रीर वे चो बार नहीं कड़िया जा सकता बार मरीज नू जीवन पर केमो थेरपी करवाँदे हुए डाक्टरां दी सला नल चलना पेंदा है एड्ज विच मरीज नू जीवन पर इलाज करवाँदे हुए डाक्टरां दी सला नल चलना पेंदा है इस सूची नू एक के तुसी खुदी अनमान लगा लो के कैंसर दा मरीज हस्ताल विच अपने कैंसर देल आज लई जांदा है पर वापस मुड़दा है तो एड़ जे लचन वी तो फे बज़ों उदे नाल हुंदे हन तन्वाज